जहां तक आपने कोरोना वाइरस की बात की आप बैठिये मैं बताता हूँ अनुबव आप भी बैठिये आप भी बैठिये जहां तक आपने कोरोना वाइरस की बात की तो यह सही है कि बहुत से लोग इसे लेकर बहुत चिंता में है मैं समझता हूँ इसमें आपकी और हमारी हम सब की सतर्ता बहुत महत्वपून है चाहे केंद्र सरकार हो या हमारी तमाम राज्य सरकारे हो या मुनिसिपालेटी हो ग्राम पंचायत हो सभी इस मामले को लेकर उचीत इंतजाम और देखरेक में जुटे हुए है हमारे पास कुशल डॉक्टर और मेडिकल स्टाप भी है सौंसादन भी है और जागरुक आप जैसे अनेक नागरिक भी है हमें बस अपनी सावधानियों में कोई कमी नहीं आनी देनी चाहिए और ये भी समझ लेना चाहिए कि सावधानिया क्या है बड़ी-बड़ी बाते नहीं है जी ये अलग-अलग माद्यों में से आपको साहिद पता भी चलता होगा लेकिन हम सुनते हैं एक कान से दूसरे कान से निकाल देते हैं मैं फिर से एक बार जब आपने मुझे पूछा है तो मोका ले लेता हूँ और आपके माद्यम से देश के सभी नागरीकों के लिए वो सारी बाते मैं दोरा रहा हूँ और मैं कहता हूँ का आप भी याद रखिए और हर स्कूल में कॉलेज में सब जगा पर बताईए देखिए क्या करना है एक तो हमें बीना जरूरत के कहीं इखठा होने से बचना होगा और दूसरा हमें बार बार जितना हो सके अपने हाथ धोते रहना चाहिए और बराबर सभाई करनी चाहिए अपने चहरे को अपने नाक और अपने मूँ को बार बार चूने की हमारी जो आदत है अब थोड़ा उस आदल को बदलना होगा जितना हो सके इस आदत को हमें कंट्रोल करना है और धूले हुए हाथों से ही अपने मूँ को टच करना चाहिए जानकारों का कहना ये है कि ये खांसते या छिंकते समय जो छीटे निकलते हैं सांस के साथ चोटे चोटे बिंदु निकलते दिखते भी नहीं है उसमें जो भी संपर्ग में आता है उसे ये फैलता है ऐसे में जिस भी चीज़ पर ये छीटे गिरते हैं उसमें ये वाइरस कई दिनों तक जिवित रह सकता है इसलिए बार बार साबुन से हाथ दोना बहुत जरूरी है एक और आदत हमें जरूर डालनी है अगर खांसी और छीख हमें आती हैं तो कोशिच यही करनी है कि दूसरों पर इसके छीटे न पड़े और जो कपड़ा या रुमाल हमने छीखने के समय इस्तिमाल किया होता है उसे भी दूसरों के संपर्क में न आने दे साथियों जिन जिन लोगों को ये संक्रमन हुआ है उनको तो जरूरी निगरानी में रखा ही जा रहा है पूरे वाच में रखा जाता है लेकिन अगर किसी साथी को शक होता है कि वो किसी संक्रमित साथी के संपर्क में आया है तो उसको बहुत गवराने की जरुवत नहीं है अपने मूँ को मास्क से ढंक करके या किसी बड़े कपड़े से ढंक करके सबसे पहला काम करना चाहिए किसी ने किसी नज़िदी की अस्पताल में चेक करवा लिजिए यह बहुत जरूरी है परिवार में जो बाकी लोग होते है उनको भी इंफेक्शन होने की आशंका ज्यादा होती है ऐसे में उनको भी जरूरी टेश करा लेने चाहिए ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए ग्लव्ज भी पहनने चाहिए और दूसरों से कुछ दूरी बना करके रहना चाहिए मास्क पहनना है या नहीं पहनना है इसे लेकर जानकारों की अलग-अलग राय है लेकिन ध्यान यही रखना है कि खांसते या च्छिंकते समय जो हवा निकलती है उसके चाहिए जो छोटे-छोटे बारिक ड्रॉप निकलते हैं ड्रॉपलेट्स वो दूसरों पर न जाएं वैसे मास्क पहनते समय भी एक चीज ध्यान रखनी है मास्क को एड्जेस करते हमारा हाथ बार-बार मुँवर को छूता है इससे बचाव की जगह infection फैलने की आशनका बढ़ जाती है साथ यो ऐसे समय में अफ्वाएं भी तेजी से फैलती है कोई कहता यह नहीं खाना है वो नहीं करना है कुछ लोग चार नहीं चीजी लेकर के आ जाएंगे कि यह खाने से कैरोना वायरस से बचा जा सकता है ढीकना करने से बचा जा सकता है मेरी सभी देश्वाश्य प्रांथना है महरबानी करके इन अपफ़ाओं से भी बचना है आपको कुछ भी लगता है जो भी करे अपने डॉक्टर की सलह से ही करे हम स्वायम डॉक्टर न बढ़ जाए और हाँ पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदट डाल रही है अगर किसी कारण से हमने ये आदट छोड़ दी है तो हम भी हाथ मिलाने के बजाए इस आदट को फिर से डालने का भी मैं समाता यो उत्तम समय है नमस्ते करके ही एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए तो मुझे विश्वास है कि छोटी छोटी बाते हैं शाहिद डॉक्टर लोग भी आपको यही बताएंगे आप भी सबको यही बताएए डराओने डरने की जरूत नहीं है भाई पैदा करने की जरूत नहीं है अफाई भलाने की जरूत नहीं है बस इतनी सीच चिंता करनी है करने की जरूत नहीं है